मंगलमय मंगल करन। वीतराग विज्ञान। नमुता ही जाते भय। अरिहंतादि महान। जो विद्यादि सागर सुधी, जो विद्यादि सागर सुधी, गुरु है हितैषी। शुद्धात्म में निरत नित्य हितोपदेशी। वे पाप ग्रीष्म ऋतु में जल है सयाने। पूजूं उन्हें सतत केवल ज्ञान पाने। पूजूं उन्हें सतत केवल ज्ञान पाने। अहिंसा परमो धर्म की परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की, समस्त मुनि संघ की और बंधा जी के अक्षयकारी श्री अजितनाथ भगवान की। जीवन में सब भूल जाना बंधुओं, बंधा जी के अजितनाथ भगवान को नहीं भूलना, बहुत अक्षयकारी भगवान। गुरुदेव के साथ रहते रहते जीवन के 18 साल बहुत शांतिपूर्वक निकले। कई ग्रंथों का स्वाध्याय करते कराते पढ़ते पढ़ाते गुरुदेव बार-बार साधक वर्ग को एक ही बात समझाते हैं कि ग्रंथों में लिखी लाइनों पर मत जाइएगा, ग्रंथों में लिखी लाइनों के अंदर के भाव को पकड़ने की कोशिश करिएगा, क्योंकि एक शब्द श्रुत होता है, द्रव्य श्रुत होता है, एक भाव श्रुत होता है। जैन दर्शन में भाव श्रुत की बहुत बड़ी कीमत है।
अपन पद्म पुराण उठा लिया और लगे बांचने, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, पूरा पन्ना, पच्चीस पन्ना, पचास पन्ना, बारह सौ पन्ने का ग्रंथ पढ़ लिया। आउटपुट तो ठीक था, इनपुट पे क्या निकला देखेंगे तो हासिलाई शून्य आती है। गुरुदेव हमेशा हम लोगों से कहते हैं कि जब कभी भी किसी भी चीज का स्वाध्याय करो, कोई कथानक पढ़ो, कोई चरित्र पढ़ो, कोई करणानुयोग का ग्रंथ पढ़ो, कोई चरणानुयोग का ग्रंथ पढ़ो, तो किसी भी तपस्या, किसी भी संकल्प, किसी भी नियम व्रत के पीछे सिर्फ व्रत को मत देखो, व्रत के पीछे का आचार्यों का इंटेंशन देखो कि आचार्यों का इंटेंशन क्या है। आपको भी, आप जो भी धार्मिक क्रिया करते हैं, मंदिर जाते हैं, पूजा करते हैं, पाद प्रक्षालन करते हैं, अभिषेक करते हैं, उसका इंटेंशन जब तक आपको नहीं पता रहेगा तब तक आप आउटपुट में कोई बहुत अच्छी चीज लेकर के मंदिर जी से आ नहीं पाएंगे। स्वाध्याय करते वक्त भी ये बात आप लोगों को बहुत अच्छे से, जो भी घर के अंदर स्वाध्याय करता हो, घर के अंदर स्वाध्याय बहुत दुर्लभ होता है बंधु। पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि अगर किसी के घर में संपन्न घर है, पैसे वालों का घर है और उसके यहाँ परिवार में सब कोई मिलकर के सामूहिक स्वाध्याय कर रहे हैं, तो ये समझना कि चतुर्थ काल का श्रावक है और पंचम काल में आकर के बैठ गया है। मतलब गुरुदेव कहते हैं कि लक्ष्मी के साथ स्वाध्याय बड़ा दुर्लभ होता है। कुछ घरों में बहुत अच्छी परंपरा चलती है कि शाम को सात बजे मिलकर के सामूहिक स्वाध्याय करते हैं। सामूहिक स्वाध्याय के कारण परिवार में बहुत सारी कुरीतियां और अनीतियों से पूरा का पूरा परिवार एक साथ बचता है बंधु। नौ बजे का नियम हो, साढ़े नौ का हो, दस का हो, ग्यारह का हो, लेकिन नियम हो कि जब तक घर के प्रत्येक संतान, प्रत्येक पुरुष, माता पिता एक साथ नहीं बैठेंगे तब तक, जब तक एक स्वाध्याय नहीं होगा, किसी को सोने का अधिकार नहीं है। तो धीरे धीरे छोटे से नियम बना लेने से घर की आगे की व्यवस्थाएं बहुत अच्छी बनी रहती हैं। स्वाध्याय करते करते क्या समझ में आता है देखिए आप, कि जब हम लोग श्रीपाल चरित्र का स्वाध्याय कर रहे थे तो श्रीपाल चरित्र का स्वाध्याय करते करते मैना सुंदरी के उस चरित्र को पढ़ते पढ़ते कुछ बात समझ में आई। मैना सुंदरी का चरित्र पढ़ते पढ़ते बात समझ में आई कि मनुष्य के पास सुधारने का और बिगाड़ने का दोनों का सामर्थ्य होता है।
आपको इस बात का अपने ऊपर विश्वास है कि नहीं? अगर आपको अपने ऊपर विश्वास नहीं है तो फिर आप एक ही बात कहते हैं कि संसार में किसी ने हमारा साथ नहीं दिया। कि मैना सुंदरी के श्रीपाल चरित्र को पढ़ने के बाद इस बात की, श्रीपाल चरित्र पढ़ते पढ़ते बात का एहसास हुआ, मैना सुंदरी का अनुभव है कि सुधारने का और बिगाड़ने का सामर्थ्य मनुष्य के पास स्वयं होता है। बिगड़ी हुई चीज भी हाथ में दी जाए तो प्रार्थना की शक्ति के साथ, मंत्र की शक्ति के साथ, गुरु की शक्ति के साथ जीवन के प्रत्येक बिगड़े समीकरण सुधर जाते हैं। इसका सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है मैना सुंदरी। श्रीपाल ने खुद मैना सुंदरी से बोला है, मुझे नहीं पता तुम्हारे पिता ने क्यों तुम्हारा विवाह मेरे साथ कर दिया है। मैं नहीं जानता कि तुम्हारे पिता की तुम्हारे साथ क्या दुश्मनी थी, कि किस कसाय के वशीभूत होकर के मुझ जैसे कोढ़ी के साथ तुम्हारा विवाह किया। मैना सुंदरी कहती है, सुधारने और बिगाड़ने का सामर्थ्य मनुष्य का स्वयं का होता है। आपने अपना बिगाड़ लिया है, अब मेरी सामर्थ्य होगी, मेरी भक्ति में ताकत होगी, मेरी प्रार्थना में शक्ति होगी, मेरे गुरु में शक्ति होगी, मेरे मंत्रों में शक्ति होगी, तो इस बिगाड़ को मैं सुधार लूंगी। एक कुरल काव्य है बंधु, कुरल काव्य में नमस्कार की महिमा कही गई है। आचार्य श्री जी ने हम लोग को जब पहली बार बताया तो बड़ा आश्चर्य लगा कि कुरल काव्य जो है, उस कुरल काव्य में नमस्कार की महिमा में आचार्य परमेष्ठी ने लिखा है कि एक सामान्य महिला अपने पति को प्रतिदिन अगर नमस्कार करती है तो, बिल्कुल सामान्य महिला है, अपने पति को प्रतिदिन नमस्कार करती है और अपने पति पे श्रद्धा रखती है, तो जल से भरे हुए बादल भी उसका कहना मानते हैं। ये आचार्यों ने नमस्कार में कुरल काव्य में लिखा। अब गुरुदेव क्या कहते हैं कि देखो तो एक सामान्य सी महिला और उसका पति पापी होगा, पांचों व्यसन करता होगा, लेकिन आचार्यों ने क्या लिखा कि एक पापी को भी अगर पति है, पा, पापी भी है, पति है और महिला श्रद्धापूर्वक पति को नमस्कार कर रही है, तो जल से भरे हुए बादल भी उसकी बात मानते हैं। तब आचार्य श्री जी कहते हैं कि जब एक पापी को प्रणाम करने पर जल से भरे हुए बादल महिला की बात मानते हैं, तो जब कोई महिला किसी पंच परमेष्ठी के सामने जिसने पांचों पाप का त्याग कर दिया है उसको नमस्कार करेगी, तो जीवन में ऐसा कौन सा कार्य है जो उस महिला का सिद्ध नहीं होगा।
बात बस इतनी सी बचती है कि आप माथा टेकने के लिए मंदिर जी आते तो हैं, लेकिन श्रद्धा झुकते वक्त कहाँ चली जाती है, ये आपकी स्वयं की खोज का विषय है। मैना सुंदरी कहती है, बिगाड़ने और सुधारने का सामर्थ्य है मेरे पास, बस मुझे गुरु की तलाश है, मुझे मेरे गुरु मिल जाएं। आचार्य जी भी कहते हैं, चारों गतियों में कौन सी गति के जीव को गुरु की आवश्यकता पड़ती है, आप बताइए। <clears throat> क्या नारकी को गुरु की आवश्यकता पड़ती है? नहीं पड़ती। क्या देवताओं को कोई गुरु चाहिए? नहीं चाहिए। क्या तिर्यंचों को गुरु की आवश्यकता है? नहीं है। सिर्फ मनुष्य है, क्योंकि मनुष्य के अंदर असीमित संभावनाएं हैं। असीमित संभावनाओं में एक मनुष्य है जिसको गुरु की आवश्यकता चाहिए, और गुरु मिलने के बाद तो बड़ा गजब का बदलाव होता है। क्या बदलाव होता है, आप मैना सुंदरी से श्रीपाल चरित्र पढ़ते हुए सुनिएगा बंधु। क्या है, जो आप पढ़ते हैं उन पढ़े हुए शब्दों में अर्थ नहीं होता। बिटवीन इन द लाइंस, दो लाइनों के बीच में कुछ छुपा रहता है, उसको निकाल करके जीवन जीने की कला सीखी जाती है। मैना सुंदरी के शब्द हैं, गुरु मिल जाए, शक्तिपुंज मंत्र मिल जाए, कोई आराधना की विधि मिल जाए, और फिर मेरी श्रद्धा साथ में काम करे, मैं खुद सुधार लूंगी। और अपना पति क्या, पति के पाप में साथ देने वाले 700 पापियों को भी मैं सुधार दूंगी। इतनी सामर्थ्य है मैना सुंदरी के अंदर, इतनी सामर्थ्य है गंधोदक के अंदर, इतनी सामर्थ्य है मंत्र के अंदर, इतनी सामर्थ्य है प्रतिमा जी के अंदर। उसमें भी जब पता चल जाए कि किसी विशेष प्रतिमाओं में विशेष प्रकार के मंत्र की अधिष्ठता की गई है और अधिष्ठित प्रतिमाओं के माध्यम से दुनिया भर के लोगों को लाभ मिलता है, तो दो चार लोगों को अगर कोई आदमी बरगला भी दे तो भी श्रद्धा बहुत ऊंची चीज होती है बंधु। आप बंदाजी क्षेत्र पर भी आएंगे और आने पर कोई आपको बरगला भी दे कि कलश रखने से कुछ नहीं होता है, फालतू की बातें हैं, मिथ्यात्व है, मिथ्या दर्शन है, कोई आपको ऐसा बरगला भी सकता है, क्योंकि सबका अपना अपना दिमाग है। अपने अपने दिमागों में कौन किसके दिमाग में क्या भूसा भर दे कुछ पता नहीं, लेकिन अच्छे साधु किसी के दिमाग में भूसा नहीं भरते, वो सुधारने की कोशिश करते हैं, संभालने की कोशिश करते हैं, लेकिन खाने वाला कुछ भी खा के चला जाता है। मंदिर जी के अंदर आकर के भी कई लोगों की भूसे पे दृष्टि रहती है, किसी ने बरगला दिया और आप यहाँ पर आकर के वो बिना कलश रखे चले गए, आप एक बहुत बड़ी अमूल्य निधि से चूक गए बंधु।
जो भी लोग हैं, जिन लोगों को लगता है कि कलश रखने से कुछ नहीं होता, वे उनसे मैं कुछ कहना नहीं चाहता, क्योंकि मैं किसी व्यक्ति को इस बात के लिए प्रेरित नहीं करता कि तुम कलश रखो। मैं बस इतना बताता हूं कि कलश रखोगे तो तुम्हारे जीवन में लाभ जरूर मिलेगा। जब तक मैं हूं तब तक तो मेरा वादा है, और फिर मैं जहां रहूंगा वहां पे मेरा वादा है, क्योंकि गुरुदेव का आशीर्वाद है। गुरुदेव के आशीर्वाद की छत्र छाया से काम होता है, लेकिन कोई बरगला भी देता है, बरगलाने वाले बहक भी जाते हैं। जैसे झुंड में चलती हुई गायें एक आध बहक जाती हैं तो लाइन से बिगाड़ हो जाती हैं। आप देखिएगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी श्रद्धा बंधा जी के अजितनाथ भगवान के सामने आकर के बिगड़ गई हो, क्योंकि हतभागी होते हैं वो लोग कि झुकने की जगह होने के मिलने के बाद भी झुकने की अकल नहीं मिलती। मैना सुंदरी बोलती है अपने श्रीपाल से, मुझे मिल जाने दो, मैं सब ठीक कर लूंगी। गुरु क्या मिले, गुरु की शक्ति पे विश्वास था, श्रद्धा थी, मंत्र दे दिया, अष्टांगा के आठ दिन का साधना दे दी, आठ उपवास किए मैना सुंदरी ने, सिद्ध चक्र का विधान किया, गंधोदक उठा करके श्रीपाल के पूरे शरीर पर छोड़ा, छिड़का, उंगली का छोटा सा भाग रोक लिया, मुट्ठी बांध ली और पूरे शरीर को कंचन की काया जैसा बना लिया। और उतना ही नहीं, एक स्त्री ने क्या गजब का कमाल दिखाया कि सात सौ और जो कोड़ी सुभट थे, उनके साथ योद्धा थे, उन सारे के सारे योद्धा को भी ठीक कर लिया। जब सब ठीक हो गया, क्योंकि आचार्य भगवान कहते हैं कि ग्रंथों में लिखी बातें याथा तथ्यम बिना च विपरीतात, जैसी देखी है सर्वज्ञ ने, आचार्यों ने जैसी समझी है, और जो बातें त्रिकालदर्शी लोगों को जरूरत पड़ेगी, आगे भी जीवन में जिसकी जरूरत पड़ेगी, वे बात बातें करणानुयोग का, चरणानुयोग का, द्रव्यानुयोग का, प्रतिमानुयोग का विषय बनती है। प्रतिमानुयोग में लिखी गई कहानियां वे कहानियां नहीं है कि आज बुखार आया और कल ठीक हो गया तो बुखार लिख दें कि इनको कभी बुखार आया था। प्रतिमानुयोग में वो कहानियां लिखी जाती हैं कि युग और शताब्दियां बीत जाएंगी लेकिन इस तरीके की घटना घटती रहेगी, तो इस तरीके का महिलाएं पुरुष वर्ग मिलकर के इलाज भी करते रहेंगे और अपने परिवार को ठीक भी करते रहेंगे। इसलिए धर्मायतन बनाए गए। बस अब एक चीज बचती है। मैना सुंदरी कहती है, मैना सुंदरी से संवाद हो रहा था मेरा खुद का, मैं और मैना सुंदरी आंग में सामने बैठे थे। कहाँ बैठे थे महाराज? मैना सुंदरी को आपने कहाँ पे देख लिया? जब मैं पुस्तक उठाता हूं और कोई ग्रंथ पढ़ता हूं तो हर पात्र मुझसे बात करता है। भगवान महावीर से बात होती है, महाराज श्रेणिक से बात होती है, कुणिक से बात होती है, मैना सुंदरी से बात होती है, सबसे बात करता हूं, सब मुझसे बात करते हैं पुस्तकों में, सब जीवित हो जाते हैं। जैसे ग्रंथ उठाते साथ ही कायोत्सर्ग करते हैं, गुरु का स्मरण करता हूं। मैना सुंदरी मेरे सामने बैठ कर के बोली कि विनम्र सागर जी, जीवन जीने का सबसे बड़ा सूत्र है क्या? कि देने वाला देना जानता हो या ना जानता हो, आपको लेने की कला आनी चाहिए। मैना सुंदरी के जीवन का अचूक सूत्र है ये। मैना सुंदरी अपना सूत्र दे रही है कि तुमको लेने की कला आनी चाहिए। मैंने मैना सुंदरी से पूछा कि मैना, मैना नाम ही बड़ा अच्छा है, मैना का मतलब वो तोता वाली मैना नहीं, मैना वाली मैना बोलती मैं ना, मैना कहती है मैं ना, मैं जो दिख रही हूं मैं वो नहीं हूं, मैं कुछ और हूं। आप भी अपने नाम मैना रख करके बोलो कि मैं ना। जब कोई तुमको मार रहा हो, जब कोई तुम्हें घर की नौकरानी समझ रहा हो, जब कोई तुम्हें दासी समझ रहा हो, जब तुम्हारा कोई शोषण कर रहा हो, उसको एक बार समझाओ, ये जो सामने दिख रहा है ना वो मैं ना, मैं नहीं हूं। कौन हो तुम? मैं तो कोई और हूं, मैं ना। वो मैना कहती है कि जीवन की सफलता का पहला अचूक सूत्र है लेने की कला आनी चाहिए। लेने का अपने अंदर सामर्थ्य विकसित करिए आप। आपके अंदर सब है बंधुओं, आपके अंदर किसी भी चीज से लेने की सामर्थ्य नहीं है। मंदिर के अंदर आते हो, भगवान की प्रतिमा से लेने का सामर्थ्य पैदा करो, गंधोदक से लेने का सामर्थ्य प-, पैदा करो, मुनि महाराजों से कुछ लेने का सामर्थ्य पैदा करो। ना मिले कुछ तो ग्रंथों से लेने का सामर्थ्य तो बहुत ऊंची बात हो गई। ऊंची साधना का परिणाम है कि किताबों में लिखी अक्षरों से तुम संवाद करने की कला सीख जाओ। जब मैं और मैना सुंदरी आमने सामने बैठते हैं, पुस्तक बीच में रहती है, पुरानी आप लोगों ने वो देखी होंगी, मूवी देखी होंगी, उसमें जब चिट्ठी पढ़ रहा होता है प्रेमी, तो प्रेमिका का चेहरा चिट्ठी पे दिखाई दे रहा होता है। तो चिट्ठी पढ़ता जाता है, उसमें बीच में चेहरा भी दिखाई देता रहता है, मैं ऐसा हो गया, ये हो गया, वो हो गया। जब हम ग्रंथ पढ़ते हैं तब ग्रंथ में भी ऐसा ही होता है। ग्रंथ में जब मैंने श्रीपाल का चेहरा और पूरा चरित्र देखा तो मैं श्रीपाल के उस कुरूप रूप को देख करके कांप गया। तुरंत पन्ना पलट करके मैना सुंदरी का सामने जाकर के मैंने मैना सुंदरी से पूछा कि मैना सुंदरी, इतना कुरूप पति है, कैसे ठीक करोगी? कहती है भगवान है ना, सामर्थ्य है ना मेरे पास, प्रभु से लेने की मैं ले लूंगी। मैंने पूछा, मुझे विश्वास नहीं था कि प्रतिमा से कुछ लिया जाता है। मैना सुंदरी ने मेरे अंदर भी विश्वास पैदा किया। मैना सुंदरी मुझसे कहती है, क्या कहती है? बोले देखो ना, लोगों को प्रतिमा पे विश्वास नहीं होता, लेकिन महाभारत के तीन बड़े पात्र, एकलव्य, अर्जुन और दुर्योधन, इन तीन पात्रों से मैना सुंदरी ने अपनी मुझसे बात कही। वो हमसे कहती है, स्वामी क्या शब्द थे, साधु को साधु न करके, मुनि महाराज न करके मैना सुंदरी बार बार मुझे स्वामी स्वामी कह रही थी। हमने कहा देखो कितने मीठे शब्दों में साधु से वो बात करती है। साधु के सामने विनय कितनी जबरदस्त थी कि मैं स्वाध्याय पे बैठा था तो मैना सुंदरी चुपचाप किताब पे किनारे खड़ी होकर के बात कर रही थी। बोलती है, स्वामी देखो ना, वो एकलव्य को देखिए आप। हमने कहा कैसे प्रतिमा देती है? तो मैना सुंदरी कहती है एकलव्य को देखिए, गुरु द्रोणाचार्य के पास सीधे सीधे गए। इतिहास में मैना सुंदरी ने पहली बार कहा कि इतिहास में एक पहली प्रार्थना है जिसको धिक्कारा गया गुरु के द्वारा, कि एकलव्य ने प्रार्थना करी और द्रोणाचार्य ने उसको धिक्कार दिया। पहली बार श्रद्धा को अवहेलना मिली, पहली बार समर्पण को अपमान मिला, पहली बार विनय के पीछे आदमी को धोखा खाना पड़ा। कहां पर? बोले सिर्फ एकलव्य के साथ ऐसा हुआ। दुनिया में कोई भी गुरु हो, कोई झुक के मांगता है तो गुरु देने पर उतारू हो जाता है। और जिन शासन के गुरु तो बहुत अच्छे होते हैं, जिन शासन के गुरु को तो आपसे एक रुपए भी नहीं चाहिए, ना नारियल चाहिए, ना लाल कपड़ा चाहिए, ना झंडी चाहिए, ना डंडी चाहिए, ना चावल चाहिए, ना आटा चाहिए, ना रोटी। दिगंबर जैन साधु के सामने बैठ करके आप सिर्फ एक बार अच्छे से नमोस्तु करिए, नमोस्तु भगवान, आपसे कुछ पूछना चाहते हैं। इतना बोलने मात्र से दिगंबर जैन साधु देने पे उतारू हो जाता है। मैना सुंदरी कहती है मुझसे कि देखो ना स्वामी, वो एकलव्य, उसकी श्रद्धा को कितना अपमानित होना पड़ा, एकलव्य को कितना अपमान सहना पड़ा, एकलव्य को कितना तिरस्कार सहना पड़ा, एकलव्य की शक्ति को, भक्ति को कोई सम्मान न मिला। लेकिन जब एकलव्य की शक्ति और भक्ति को गुरु के माध्यम से सम्मान न मिला, लेकिन एकलव्य के अंदर की सामर्थ्य देखो ना स्वामी, कि द्रोणाचार्य ने कुछ नहीं दिया, लेकिन एकलव्य के अंदर लेने की सामर्थ्य थी, तो वो मिट्टी की मूर्ति बना करके, और गुरु क्या देते, कितना देते, कितना देते, गुरु जितना देते उससे भी कई गुना ज्यादा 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 एकलव्य ने गुरु की प्रतिमा से ले लिया। सुन करके लगा कि मैं ना तुम बात तो बिल्कुल सही कह रही हूं, बात वास्तव में सही भी थी कि शब्द भेदी बाण कुत्ते के मुख में मारे, अट्ठारह मारे, और मजाल है कि एक भी बूंद खून की गिर जाए। द्रोणाचार्य ने स्वयं देखा तो आश्चर्यचकित हो गए बंधु।
बगल में पलट के देखते हैं कि ये कौशल जो द्रोणाचार्य को भी नहीं आता, इसका गुरु कौन है? शब्दभेदी बाण में अर्जुन को ये बात तो द्रोणाचार्य ने सिखाई कि कोई कहीं से आवाज आ रही हो तो उसके मुंह में इतना जोरदार तीर ठूंस दो कि कंठ में ही प्राण अवरुद्ध हो जाएं। मारने की कला द्रोणाचार्य ने अर्जुन को सिखाई थी, लेकिन एकलव्य तो द्रोणाचार्य की प्रतिमा से द्रोणाचार्य से भी ज्यादा सीख गया। बाण मारेंगे मुंह में, वो भी एक दो नहीं, अठारह। ना जीभ से खून निकलेगा ना तालू से। नुकीला बाण भी मुंह में ठसा रहेगा, तुम्हारे मुख से आवाज भी नहीं निकलेगी। ये सामर्थ्य एकलव्य के अंदर द्रोणाचार्य से पैदा नहीं हुई बंधु, द्रोणाचार्य की प्रतिमा से पैदा हुई। और प्रतिमा में सामर्थ्य नहीं थी, भक्त की भक्ति और श्रद्धा में सामर्थ्य थी कि वो प्रतिमा से वो विज्ञान ले गया जो द्रोणाचार्य भी नहीं दे पाए। आपसे पूछना चाहता हूं, मंदिर जी आते हैं, नमोकार मंत्र पढ़ते हैं, कंदोदक बनाते हैं, अभिषेक करते हैं, पूजा करते हैं। जीवन में दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल निकल गए, ये सब करते करते आत्मसंतुष्टि मिली क्या इस बात की कि इतने सालों से पूजा कर रहा हूं भगवान, लेकिन उस पूजा करने के बाद भी पूजा का फल मैं चाहूं निज पद में विश्राम। कभी ऐसा मिला कि हाँ बीस साल से पूजा करते करते अब बहुत शांत हो गया हूं मैं, ऐसा महसूस हुआ क्या? नहीं हुआ ना। मैना सुंदरी ने जंगल में इस बात की अनुभूति कर ली। मैना सुंदरी मुझसे कहती है कि स्वामी आप देखो कि एकलव्य द्रोणाचार्य से सब ले गया, और द्रोणाचार्य ने जब देखा कि जो विद्या मुझे नहीं आती है वो किसको आती है पता करूं, तो बियाबान जंगल में द्रोणाचार्य ढूंढने निकले, एकलव्य मिल गए। बोले तुम वही भील के पुत्र हो? हाँ वही भील का पुत्र हूं। तुमने चलाया? हाँ भगवान मैंने चलाया। गुरु कौन है? आप ही गुरु हैं। असंभव, मैंने तो तुम्हें सिखाया ही नहीं। हाँ भगवान आपकी ही कृपा का पात्र बना हूं, आपकी कृपा से ही ये विद्या आई है। चलो दिखाओ कहाँ पे बैठ करके सीखा, अपनी रंगशाला दिखाओ। जंगल में टूटा फूटा आकार था, उस टूटे फूटे आकार में रोज प्रणाम करता था, उस टूटे फूटे आकार की रोज भक्ति करता था, जंगल के फल फूल जाकर के चढ़ा देता था, झुकता था, बाण उठाता था, सामने संधान लगाने के लिए कोई एम निश्चित करता था, गलती होती थी तो प्रतिमा के सामने फिर झुकता था, क्षमा मांगता था। धीरे धीरे सब सीख गया भगवान आपकी कृपा से।
लेने की सामर्थ्य आपके अंदर है कि नहीं? घर के अंदर के लोग, बहुत सारे लोग कहते हैं इस बात को, क्या कहते हैं महाराज, घर के अंदर थोड़ा भी प्यार नहीं मिलता, घर के अंदर इज्जत नहीं मिलती, घर के अंदर मान सम्मान नहीं मिलता, घर के अंदर कुछ भी नहीं मिलता, महाराज जी घर में नहीं रह पाएंगे। पूछना चाहते हैं आपसे, लेने की सामर्थ्य है कि नहीं? सामने वाले में देने की सामर्थ्य है कि नहीं, ये तो बात की बात है। आपके अंदर, आपके परिवार के बीच से आपको कुछ अच्छा लेने की सामर्थ्य है कि नहीं? अगर नहीं है तो आचार्य कहते हैं कि डेवलप करो, अपने अंदर वो क्वालिटी डेवलप करो जिससे आप जो चाहते हैं वो चीज आपको मिल जाए। आपको मेरी बात समझ में आ रही है? मैं ऐसा मानता हूं कि मुझे मेरी बात आपको समझ में आ रही है, क्योंकि आप बहुत गौर से सुनते हैं मेरी बात को। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जरूरी नहीं है कि विनम्र सागर या फिर कोई पुजारी या फिर कोई महाराज मेहनत करेंगे तभी आपके जीवन में सरलता पैदा होगी। आप भी अपने लिए खुद मेहनत करेंगे तो अपने जीवन को सरल बना लेंगे। साधु का काम तो सिर्फ रास्ता दिखाने का है। एक रास्ता ऐसा दिखा दिया, यहां से ऐसा, यहां से ऐसा चले जाओ, और आप जा करके अजितनाथ भगवान का अभिषेक कर लिया, शांति धारा कर ली, पूजन कर लिया, अपना कलश रख लिया, अपने मंदिर जी में दान दे दिया, सब कर लिया आपने, और उसी सब में आपका सब हो भी गया। लेकिन हमारी जो बुद्धि है ना, वो बड़ी विचित्र है। कैसी है हमारी बुद्धि? तो पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि देखो, टोकरी में रखा हुआ एक सड़ा आम सौ आम को सड़ा देता है। एक पान की डगाल डाली में रखा हुआ एक सड़ा हुआ पत्ता ऊपर नीचे के हजार पत्तों को सड़ा देता है। लेकिन गुरुदेव कहते हैं एक सड़ा आम डगा डाली में पूरी टोकनी में रखा हो तो सौ के सौ आम को सड़ा देता है, लेकिन सौ अच्छे आम की सामर्थ्य नहीं है कि एक सड़े आम को अच्छा कर दे। क्यों? क्योंकि सड़े की सामर्थ्य ज्यादा है। पंचम काल में हर सड़ी बात की सामर्थ्य आपकी अच्छी बात से ज्यादा है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। मैं एक हजार बार बोलूंगा कि अभी मौका है, बन्ना जी के अजीतनाथ भगवान की सेवा कर लो, आपको लगेगा होता है कि नहीं, होता है कि नहीं, होता है कि नहीं। लेकिन एक सड़े व्यक्ति ने बस इतना कह दिया कि ये सब सड़ा आम है। एक आदमी के कहने पर पांच सौ लोगों की बुद्धि सड़ तो सकती है, लेकिन सुधर नहीं सकती। बंधुओं, इसमें गलती आपकी है ही नहीं, गलती तो विज्ञान की है। जो पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि एक सड़ा आम सौ आम को सड़ा सकता है, एक सड़ा पान का पत्ता सौ पान के पत्तों को सड़ा सकता है, लेकिन सौ अच्छे पत्ते मिल करके एक सड़े को अच्छा नहीं कर सकते, क्योंकि सड़े की सामर्थ्य ज्यादा है। आपके घर के अंदर का जो माहौल है, उस घर के अंदर के माहौल में आप देखिएगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि घर का एक व्यक्ति घर के प्रत्येक व्यक्ति को सड़ाने में लगा हुआ है।
मंथरा ने यही किया था, एक को सड़ाया, एक एक करके पूरे के पूरे घर के लोग सड़ते चले गए। मोती फटा, कीमत खत्म हुई। आपके घर के अंदर क्या कोई व्यक्ति ऐसा भी है जो आपके घर में लगातार सड़ाने का काम करता है? आपके पिता भी हो सकते हैं, माँ भी हो सकती है, बहन भी हो सकती है, भाई भी हो सकता है, चाचा चाची कोई भी हो सकते हैं, जो बार बार हाइपर होकर के आपको बोलते हैं तुम्हारे जैसा गधा नहीं देखा, तुम कभी जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे। ये बच्चे के साथ ऐसे शब्द बोलना बच्चे को सड़ाना है। बच्चा धीरे धीरे सड़ता है, सड़े हुए बच्चे से गंध आती है, फिर सड़े हुए बच्चे से वैसी ही गंध आती है जैसी किसी धोन की बाल्टी से आती है। बंधु, हर चीज में सड़ जाता है वो। कहीं ऐसा तो नहीं कि छोटी-छोटी गलतियों पर आप अपने बच्चों में थोड़ा-थोड़ा सड़ाई का दाग लगाते हैं। जब बच्चा बोलता है कि ऐसा करना है, गलती तो करेगा, बिन दाने तो दोष गुणन को कैसे तजिए गहिए। बड़ी उम्र में बच्चा थोड़ी बहुत गलती तो करेगा, लेकिन गलती करने पर ऐसा तो नहीं कि आप उसको सड़ने के लिए प्रेरणा देते हैं। कई बार ज्यादा प्रेरणा प्रताड़ना का रूप लेकर के आदमी को बिगाड़ देती है। इस बात को घर की माँ बहनों को भी इस बात को बहुत अच्छे समझना है। बार बार पति को प्रेरणा देंगे, बार बार पुत्र को प्रेरणा देंगे, तो प्रेरणा भी धीरे धीरे प्रताड़ना का रूप ले लेती है। फिर सुनने वाला सुनता नहीं है, कान बंद कर लेता है, आंख बंद कर लेता है और धारणा बना लेता है, अब तो मुझे जो करना है मैं वो ही करूंगा, चाहे कुछ हो जाए। क्योंकि जीवन का रूल है, जो हम लेते हैं वही हम देते हैं। गुरुदेव कहते हैं इस बात को, थाली में परोसे गए भोजन से आपके शरीर में ताकत नहीं बढ़ती, परोसे गए भोजन में से, खाए गए भोजन में से आपकी ताकत बढ़ती है। अब देखना यह है कि जिनवाणी ने, जैन धर्म ने, गुरुओं ने परोस तो बहुत कुछ दिया है, अब इस परोसी हुई विषय वस्तु में से आप खाते क्या हैं? आप समय सार की गाथा उठाते हैं कि इंडिया टुडे उठाते हैं? सुबह सुबह आपको आलोचना पाठ अच्छा लगता है कि दैनिक भास्कर का न्यूज़पेपर पढ़ना अच्छा लगता है? दुनिया में तुम कितने बड़े गिरे हुए इंसान हो, कितने बड़े पापी हो, अगर तुम्हें अपनी रियलिटी देखनी है तो कभी जिनवाणी को खोल करके उसमें से आलोचना पाठ जरूर पढ़ना। आचार्य श्री जी कहते हैं आलोचना पाठ में चुन चुन करके पाप भरे गए हैं कि मैंने ये पाप किया, ये पाप किया, ये पाप किया, ये पाप किया। अपने जीवन के सारे पापों को देखना है तो एक बार पुस्तक उठा करके आलोचना पाठ जरूर पढ़िए, फिर समझ में आएगा कि हम कितने गिरे हुए इंसान हैं।
फिर उसके बाद क्या करना है? हाँ महाराज, उसके बाद वही तो मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि परोसा तो थाली में बहुत कुछ गया है, लेकिन आप ग्रहण क्या करते हैं इससे डिपेंड करता है कि आपके आगे की लाइफस्टाइल क्या है। किसान खेत में खेती के लिए जमीन तैयार करे, सारी की सारी पुरानी फसल को अलग करे, हल लगाए, बैल से हल को जोते, पसीना बहाए, पूरी भूमि तैयार करे, शुद्धता बनाए अपने जीवन में, और जब पूरी शुद्धता पूरी धरती की हो जाए उसके बाद कोई मुक्ति का बीज ही ना बोए। तो सिर्फ शुद्धता शुद्धता से भी कुछ नहीं होता बंधु, शुद्धता के साथ कुछ जीवन में सिद्धियां भी होनी चाहिए। हमने ये पाप छोड़ दिया, ये पाप छोड़ दिया, ये पाप छोड़ दिया, बहुत अच्छा किया, प्राथमिक दशा में तो बहुत अच्छा किया कि तुम धर्मात्मा हो गए, लेकिन सिर्फ शुद्धिकरण का नाम आपके जीवन की सार्थकता नहीं है। शुद्धि के साथ कुछ सिद्धियां भी जीवन का अंग होना चाहिए। दिगंबर जैन गुरु में आप देखिए, जब आप चौसठ रिद्धि के मंत्र पढ़ते हैं, नमो जिणानम नमो ओहि जिणानम नमो परमोहि जिणानम नमो सब्बोहि जिणानम नमो अंतोहि जिणानम नमो कोट बुद्धिणम नमो बीज बुद्धिणम नमो पादानुसारिणम नमो संभिन्न सोदाराणम नमो स्वयं बुद्धाणम नमो पत्ते बुद्धाणम नमो बोहि बुद्धाणम नमो उजु मदीणम नमो व्यूल मदीणम नमो सब पुब्बीणम नमो अठंग महानिमित्त कुशाणम, क्या क्या पढ़ देते हैं आप। चौसठ रिद्धियों में उन साधुओं के आप रिद्धियों के बारे में पढ़ दिया, क्या पढ़ दिया कि इनकी अंतर शुद्धि तो थी, इन्होंने शुद्धिकरण तो अपने जीवन का किया, साधना की, तपस्या की, संयम की का पालन किया, मूल गुणों का पालन किया, महाव्रतों को पाला, लेकिन ये शुद्धि तक सीमित नहीं रहे। इन साधुओं से प्रेरणा लेनी है कि शुद्धि से ऊपर का जीवन है सिद्धि का। वो सिद्धि घर के अंदर भी होती है। घर के अंदर भी कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो निरंतर मंत्र पाठ का जाप करती रहती हैं, जिनके मंत्र पाठ के जाप करने से घर के अंदर एक व्यक्ति धर्मात्मा जरूर हमेशा खड़ा करना बंद हो, हमेशा। क्यों? क्योंकि एक व्यक्ति अगर घर के अंदर धर्म करता है तो घर के अंदर की हुई गई दूसरे व्यक्तियों के पापों की शक्ति धीरे धीरे कम होती चली जाती है। मैना सुंदरी इसका उदाहरण है। जो दुनिया में लोग कहते हैं कि खुद के पाप खुद भोगने पड़ते हैं, उनको आप मैना सुंदरी का उदाहरण दीजिएगा कि श्रीपाल का पाप तो श्रीपाल के साथ था, लेकिन मैना सुंदरी के पुण्य से श्रीपाल के शरीर के अंदर भी वो शुद्धता और पवित्रता आ गई। तो कई बार पुण्यात्मा का साथ भी हमारे पाप की शक्ति को कमजोर कर देता है। घर के अंदर कोई महिला मान लीजिए रोज ओम ह्रीं श्री अजितनाथ जिनेन्द्राय नमो नमः की माला फेरती है, ओम ह्रीं श्रीं क्लीं एम बड़े बाबा अरहम नमः की माला फेरती है, या फिर जगत गुरु गुरुदेव विद्यासागर जी मुनि महाराज की माला फेरती है, तो माला एक दो तीन चार दिन में पता नहीं चलती, क्योंकि अच्छाइयां इतनी जल्दी दिखाई नहीं देती। गुरुदेव बहुत अच्छी बात कहते हैं कि अच्छाइयों पे भरोसा तो देवताओं को भी बहुत जल्दी नहीं होता।
ये भी आगम ग्रंथों को पढ़ने पर आपको पता चलता है कि अच्छाई पे भरोसा देवताओं को भी नहीं होता। देवता भी अच्छाई की परीक्षा लेने के लिए स्वर्ग से नीचे उतरते हैं। जब यहाँ के सनत कुमार चक्रवर्ती के सौंदर्य की चर्चा चल रही थी, स्वर्ग के देवता चर्चा कर रहे थे, तो देवताओं को अच्छाई बर्दाश्त नहीं हुई, भरोसा नहीं हुआ, परीक्षा करने के लिए ऊपर से नीचे उतर आए। जब उन्हीं सनत कुमार चक्रवर्ती को कोढ़ हो गया और उन्होंने मुनि दीक्षा ले ली, तब भी देवताओं में सभा में चर्चा चल रही थी इस बात की कि सनत कुमार मुनि महाराज से ऊंचा सृष्टि पर कोई मुनि महाराज नहीं है। फिर भरोसा नहीं हुआ अच्छाई पे, फिर दो देवता ऊपर से नीचे उनकी परीक्षा करने के लिए उतर आए। अच्छाई पर किसी को भरोसा नहीं होता, और एक दो दिन की अच्छाई पर तो दुनिया में किसी व्यक्ति को भरोसा नहीं होता। आपकी दो दिन की अच्छाई से आपके परिवार के लोगों को क्या खाक भरोसा होगा? मुनि महाराज के पास आए, आकर के नियम ले लिया, महाराज आज से झूठ नहीं बोलेंगे। तो आपको क्या लगता है कि आज आपने झूठ बोलने का नियम ले लिया कि आज से झूठ नहीं बोलेंगे, तीन दिन तक झूठ नहीं बोला, तो आपके पापा इस बात को समझ जाएंगे कि हमारे बच्चे ने झूठ नहीं बोलने का नियम ले लिया है? एक साथ भरोसा नहीं होता, पहले परीक्षा देनी पड़ती है झूठ की, सत्य की परीक्षा होती है, ब्रह्मचर्य की परीक्षा होती है, आचार्य की परीक्षा होती है। बंधुओं, घर के अंदर पहले ली जाती है, फिर धीरे धीरे समाज आपकी परीक्षा लेता है, फिर उस परीक्षा के बाद समाज आपको उस पद पर प्रतिष्ठित करता है कि भैया बेबाले घर के बेकक्का तो चाहे कछु हो जाए, कोई कोई एक रुपया नहीं हड़प सके, कोई देवता भी आके बोले सो हम नहीं मानन वाले। ऐसी प्रसिद्धि है लोगों की, किसी की पाप में प्रसिद्धि है, किसी की पुण्य में प्रसिद्धि है। तो वो प्रसिद्धि क्या अचानक हो गई? क्या बाल सफेद होने से, दांत टूट जाने से, जैकेट पहन लेने से, बड़ा पैजामा पहन लेने से वो प्रसिद्ध हो गए? नहीं, उन्होंने अपने सत्य की प्रतिष्ठित किया है पहले अपने घर के अंदर। जब भाई भाई में बंटवारा हुआ तब भी उनने कहा हमारे हिस्सा को नहीं है, हम कछु नहीं कह सकें। तब जाकर के धीरे से प्रसिद्धि बढ़ी मोहल्ले में, फिर नगर में, फिर गांव में। सबसे बड़ी बात तो ये है कि सत्य का पालन तुम करते हो और तुम्हारे सत्य की प्रसिद्धि जब किसी साधु या आचार्य के मस्तिष्क पे हो जाए, तब सोचना कि कितना पुण्य कमा लिया हमने। अच्छाई पे किसी को भरोसा नहीं होता एक साथ, कभी नहीं होता। आप अपने घर के अंदर भी देख लीजिएगा बंधु, और इस बात को सुनिएगा। मैंना सुंदरी भी इस बात को कह रही थी कि मेरे साथ महाराज वो घटना घटी कि मैं क्या बताऊं कि मैं प्रभु की भक्ति, गुरु की शक्ति, तेज मंत्र जाप, अभिषेक पूजन के माध्यम से जब मैंने अपने पति को पूरा ठीक कर लिया और अपनी माँ के पास गई, ये सोच करके कि माँ मेरी साधना को देख करके खुश होगी कि तुमने कितनी अभूतपूर्व साधना की, वहां पर मेरे पिता ने मुझे उल्टा कह दिया। पिता कह गए कि तुझ जैसी नीच लड़की ना देखी कि कोढ़ी के साथ शादी करी थी, कोढ़ी का साथ छोड़ करके तू ये किसी और किसी अच्छे सुंदर राजकुमार के साथ लग गई।
तब मैना सुंदरी बोलती है कि धार धर्म के माध्यम से इतना अच्छा करने के बाद भी लोगों को विश्वास नहीं होता, लोग आपको गलत ही कहते हैं। पूछा मैंने मैना सुंदरी से कि सुंदरी तुमने फिर क्या किया? बोले क्या करती स्वामी, खूब रोई, माँ के सामने बोला कि ये मेरा पति है। माँ पिता मानने विश्वास ही नहीं हुआ उनको कि ये तेरा पति है। फिर मैंने उसके रोते हुई आंखों को देखते हुए पूछा तो तुमने क्या आखिर किया क्या? बोले वही स्वामी जिसका मुझे डर था, पहले की बुद्धि काम कर गई कि श्रीपाल जी जो मेरे स्वामी थे, उन स्वामी के पूरे शरीर का कोढ़ मैंने गंधोदक से, पूजन से, अर्चन से, तपस्या से, प्रार्थना से ठीक कर लिया, लेकिन उंगली में थोड़ा सा छोड़ दिया था। एक उंगली दबा करके गंधोदक छिड़का था, उस उंगली में आज भी उसी तरीके का कोढ़ दिख रहा था। जब मैंने माँ को मेरी बात पे विश्वास नहीं हुआ, तब श्रीपाल जी की मैंने अपने पति की वो उंगली दिखाई, माँ देखो यही कोढ़ था ना, इस सुंदर शरीर में ये कोढ़ है अभी भी। मैंने पूछा सुंदरी से कि सुंदरी तो क्या वो कोढ़ बना रहा? बोले कहाँ स्वामी, इतनी साधना करने के बाद अपने पति के लिए मैं ऐसा छोड़ देती क्या? माँ और पिता को कोढ़ दिखाने के बाद मैंने उस कोढ़ में भी गंधोदक लगा दिया और आपके आशीर्वाद से, आपके अनंत आचार्यों की कृपा से मेरे स्वामी का वो कोढ़ भी ठीक हो गया। भक्ति होनी चाहिए बंधु। मंदिर में आकर के पूछते हैं सफेद दाग ठीक होने का महाराज क्या इलाज है? मैं इलाज बताता भी हूं कि एक ही भाव स्त्रोत का चौथा काव्य की माला फेरनी पड़ती है, सामने पात्र में पानी रखना पड़ता है, दिया जलाना पड़ता है, उस पानी को मंत्रित जल को पीना पड़ता है। लेकिन श्रद्धा क्या आपकी मैना सुंदरी के जैसी है? वे माँ बहनें जो अपने जीवन के झंझटों से मुक्त होना चाहती हैं, दोष मुक्त होना चाहती हैं, कुछ भी चीजें चाहती हैं, अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करना चाहती हैं, बंदा जी के अजितनाथ भगवान के चरणों में पूर्णिमा के दिन हजारों लोग आते हैं। अभी पूर्णिमा निकली है, आठ हजार से ऊपर लोग यहाँ से होकर के गए। उन्हों से सिर्फ उनका काम होने वाला है बंधुओं, जिनकी श्रद्धा मैना सुंदरी के जैसी चरम पर थी। चरम पर बैठी हुई मैना सुंदरी ने बता दिया कि गंधोदक से बहुत कुछ हो सकता है। अब पंचम काल में अगर आपको अपनी भक्ति पे, आपकी श्रद्धा पे, अपने कलश पे विश्वास ना हो तो अभागा मंत्र शक्ति देने वाला या मंत्र बताने वाली प्रतिमा नहीं है बंधुओं। अभागा आपका पुण्य है कि आप अपने पुण्य का स्वयं के लिए उपयोग नहीं कर पाए। मैना सुंदरी कहती है सुधारना और बिगाड़ना मुझे बहुत अच्छे से आता है। जब एक सड़ा पत्ता सौ हजार पत्तों को सड़ा सकता है तो क्या आप अपने आप को ठीक करने की सामर्थ्य नहीं रख सकते? मैना सुंदरी, आपको क्या लगता है, आप रख सकते कि नहीं? आपको क्या लगता है? अच्छा आप बताइए।
कर सकते हैं महाराज, लेकिन क्या करें, आपका दिया हुआ मंत्र कभी गंदे विचार के साथ फेर देते हैं, कभी लोभ के कारण फेर देते हैं, कभी कुछ और करके कर देते हैं, कभी सुबह का शाम कर देते हैं, कभी नियम लयबद्धता में नहीं कर पाते। फिर शाम को आकर के बाद में आकर के महाराज से कहते हैं महाराज कुछ नहीं हुआ महाराज जी। हमने कहा कुछ हुआ नहीं कि कुछ किया नहीं? महाराज किया तो सब था, बस तीन दिन नहीं कर पाए महाराज जी, वो लड़का बहुत परेशान कर रहा था। अब इसमें गलती हमारी है कि आपकी है? हमारे मंत्र टीबी के कोर्स जैसे होते हैं। जैसे टीबी का कोर्स नौ महीने का होता है, एक भी दिन आपने दवा बंद कर दी तो आपको फिर नौ महीने का कोर्स करना पड़ेगा। इससे अच्छा क्या करें? तो बोले भैया इससे अच्छा तो ये करो कि कैसी भी परिस्थिति में रहो, दुखे सुखे वैरिणी बंधु वर्गे योगे वियोगे भवने बने बा। वन में रहो, भवन में रहो, सुख में रहो, दुख में रहो, योग में रहो, वियोग में रहो, लेकिन माला नहीं छोड़ेंगे। क्यों नहीं छोड़ेंगे? महाराज विनम्र सागर जी महाराज कहते हैं हमारी माला टीबी के इलाज के जैसी है, अगर एक भी दिन के लिए छोड़ दिया तो गई तुम्हारी साधना, शुरुआत से करो। अगर शुरुआत से करोगे तो फिर, फिर तुम्हारी उस अच्छाई पे भरोसा देवताओं को उतने समय पर होगा बंधुओं जितने समय पे उनको होता है। अब आपको मेरी बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। अजितनाथ भगवान कुछ नहीं देते बंधुओं, मैं हजार बार बोलता हूं, अभी भी बोलूंगा, लेकिन भगवान की प्रतिमा सब कुछ देती है। नहीं देती होती, गुरुओं की शक्ति अगर काम नहीं कर रही होती, गुरु के मंत्र काम नहीं कर रहे होते, तो मैंना ये सुंदरी का इतिहास प्रतिमा नियोग में पढ़ना व्यर्थ है, वो पुस्तक ही व्यर्थ है प्रतिमा नियोग की। बोले कोई बोले महाराज अरे वो तो वो और काल था, वो ये कोई और काल है, वो भी यही काल था बंधु जिस काल में हम सब ने जन्म लिया है। बस श्रद्धा भक्ति किसी काल की अपेक्षा नहीं रखती बंधु। गुरुदेव से पूछा है किसी ने कि आपके इतने अधिकतम सफल होने का सबसे बड़ा राज क्या है? आचार्य श्री जी से पूछा गया कि आप इतना कम बोलते हैं, इतना कम आते हैं, इतना कम लोगों के बीच में आपकी उपस्थिति रहती है, उपदेश की मात्रा भी आपकी अब बहुत कम है, उसके बाद भी हजारों लोग आपसे प्रभावित हैं, आपकी पूजा करते हैं, खाते में आपका नाम लिखते हैं, मंदिर में पहले आपका नाम लिखते हैं, जयकारा सबसे पहले आपका लगाते हैं, कुछ हो जाए तो गंधोदक भी सबसे पहले आपका चाहिए, माला भी आपके नाम की फेरनी है, गाड़ी चलाएंगे तो सबसे पहले आपका नाम लेंगे, गाड़ी खरीदेंगे तो आपका नाम लेंगे। ऐसी इज्जत कैसे कमाई आपने गुरुदेव? पूछा किसी ने गुरुदेव से। गुरुदेव मुस्कुराने लगे, बहुत मुस्कुराए गुरुदेव। मुस्कुरा करके बोलते हैं कि मेरी इतनी जो लोग मुझे मानते हैं, इसके पीछे का दादा गुरु ज्ञान सागर जी महाराज का एकमात्र आशीर्वाद है। दादा गुरु ज्ञान सागर जी महाराज ने कहा था कि अपना भावनात्मक दया का पक्ष हमेशा बड़ा मजबूत रखना।
ये गुरुदेव के शब्द हैं कि दादा गुरु ज्ञान सागर जी महाराज गुरुदेव को बार बार सिखाते थे कि तुम्हें हर चीज मिलेगी जीवन की, लेकिन अपनी भावनात्मक दया का पक्ष बड़ा मजबूत रखना। क्रियात्मक दया का पक्ष हमारा तो बहुत मजबूत है बंधु। कोई चींटी दिखती है और हम बगल से निकल जाते हैं, लेकिन हम चींटी को किस दृष्टि से देखते हैं ये भी हमारी देखने की चीज है। चींटी को चींटी समझते हैं, चींटी को जीव समझते हैं, चींटी को आत्मा समझते हैं, चींटी को चेतना समझते हैं, प्राणी समझते हैं, चींटी को समझते क्या हैं? किसी व्यक्ति को बाहर से निकलते हुए किसी व्यक्ति को हमने निकल गए, हमारा क्रियात्मक पक्ष के मामले में हम बहुत ईमानदार और अहिंसक हैं। भावनात्मक दया के पक्ष के मामले में आप कैसे हैं? आप जितने भावनात्मक दया के पक्ष के मामले में मजबूत हैं, बस उतनी ही तो प्रसिद्धि है आपकी। आपकी भावनात्मक दया का पक्ष अगर बहुत कमजोर या नगण्य है तो घर के लोगों पर भी आपका प्रभाव नहीं है। लेकिन अगर आपकी भावनात्मक दया का पक्ष बड़ा मजबूत है तो वो माँ जो दिन भर रोटी बनाती रहती है, उसकी चिंता घर में सब कोई करते हैं। पति जाता है तो एक सोने की चैन लेकर के आ जाता है, लड़का जाता है तो माँ के लिए चप्पल लेकर के चला आता है, छोटी देवरानी जाती है तो माँ अपनी ताई के लिए साड़ी लेकर के चली आती है। वो बोलती है हमें कुछ नहीं चाहिए, लेकिन सब आदमी को उसकी चिंता है। क्यों चिंता है? क्योंकि घर में एक ही मात्र ये महिला है जिसकी भावनात्मक दया का पक्ष आसमान है। भाई भाई में विवाद हो रहा हो, बड़ी भाभी ने कभी भैया का पक्ष नहीं लिया, कभी ये नहीं किया कहा इस बात के लिए कि भैया से तुम्हारा विवाद हो गया हम तुमको थाली नहीं परसेंगे। तुरंत बोले छोटे लाला आओ थाली लग गई है खाना खा लो। अब छोटे लाला भी सोचते हैं कि भैया के सामने उसके पति के लिए मैंने इतना लड़ा, गाली गलौज करी, हाथापाई हुई, सब हुई, लेकिन बड़ी भाभी का भावनात्मक दया का पक्ष इतना जबरदस्त है कि छोटे लाला खाना खा लो, टाइम हो गया, रोटी खराब हो रही है। और छोटे लाला को बिठा करके खाना खा दिया। छोटे लाला रोटी खाते खाते रोने लगे और भाभी से लिपट के बोलते हैं, भाभी हम बहुत गंदा बोलते हैं ना भैया से, आप माफ कर दो। घर के अंदर कोई एक व्यक्ति का भावनात्मक पक्ष आसमान हो गया, अगर पिता का हो गया, पुत्र का हो गया, भाई का हो गया, लेकिन घर के अंदर एक व्यक्ति ऐसा चाहिए बंधुओं, आपके जीवन के परिवार को सुदृढ़ रखने के लिए घर में एक व्यक्ति ऐसा जरूर चाहिए जिसका भावनात्मक पक्ष आसमान हो। घर के अंदर पति पत्नी में, भाइयों में विवाद होता रहेगा, पुत्र में विवाद होता रहेगा, हम बिना राग द्वेष किए करते हुए अपने कर्तव्य का पालन करते होंगे। हमने देखा है उस परिवार को बंधु, उस परिवार की खूबसूरती देखी जब धीरे से कहा, नीचे गाली गलौज चल रही थी, बड़ी बड़ी मंत्र जैसी गालियां एक दूसरे को पढ़ रहे थे, टंकी पे टंकी फेंक रहे थे, ऊपर उठ करके आए और बड़ी भाभी ऊपर से सुन भी रही है, बड़ी भाभी रोटी बना रही है, आओ छोटे लाला रोटी लग गई, थाली लगा दो। छोटे लाला भी चेहरे से तमतमाए हैं, वो ठंडो पानी रखो, वो पानी ले लो, रोटी लग गई। बाई छोटे लाला के लाने सब्जी और चटनी और लगा दियो, दो पापड़ सेक दियो, छोटे लाला को सूखे पापड़ पसंद है। अब छोटे लाला खाना खाएं कि रोएं, क्या करें बताओ।
आज के, आज होता है तो क्या होता है, तुमने हमारे इनसे ऐसी बात कही थी ना, अब हम तुम्हें देख रहे हैं। कोर्ट में जाकर के रिपोर्ट लिखा है देवरानी के नाम ने कि देवरानी ने अट-, अ, हमारे घर के अंदर जो है घरेलू प्रताड़ना कर दी। लेकिन आप सिर्फ इसलिए प्रसिद्ध नहीं है बस घर के अंदर, गुरुदेव की प्रसिद्धि का एकमात्र राज है कि वो आपको आशीर्वाद दे पाए या ना दे पाए, आपके पास आ पाए या ना आ पाए। तुमको बता भी दिया जाता है ना कान में कि डोंगरगढ़ में वो किसी कमरे में शांत शांति से बैठे हैं, कोई इतना से जाके बोल बस देता है कि गुरुदेव भोपाल से पांच हजार लोग आए हैं, जबलपुर से आठ सौ लोग आए हैं। उनका भावनात्मक पक्ष कितना मजबूत होता है, वो तुरंत कहते हैं अरे उनके भोजन की व्यवस्था देखो, इतनी दूर से चल कर के आए हैं, थक गए होंगे बेचारे। नहीं वो आपके दर्शन के लिए आए हैं, मेरे पास समय नहीं है दर्शन देने का, मैं दर्शन तो नहीं दूंगा, लेकिन मेरी भावनात्मक दया का पक्ष कितना जबरदस्त है कि आयोजक कमेटी से गुरुदेव कहते हैं उनके भोजन की व्यवस्था अच्छी है कि नहीं, इतनी गर्मी पड़ रही है। तब आपको लगेगा कि ऐसा संत जो हमारे बारे में जब हम नहीं सोचते हैं तब भी हमारे बारे में सोचता है, उसकी जय जयकार पूरी दुनिया में क्यों ना होगी। ऐसी कोई महिला जिसकी भावनात्मक दया का पक्ष घर के अंदर जबरदस्त है, उसके बारे में घर का व्यक्ति अच्छा क्यों ना सोचेगा। देवर, देवर जब जेठानी के लिए सोने का हार ला करके पांच तोला का चार तोला का ला के देता है, तब घर के लोग भी सोचते हैं जे देवर जी अपनी उनको तो देते नहीं है, बड़ी भाभी को दे रहे, काय दे रहे। देवर भी जानता है मेरी भाभी भाभी नहीं है, मेरी भाभी ने पूरा घर संभाला है। बीस साल, तीस साल, चालीस साल, पचास साल साधना के हो जाते हैं। ऐसी शालीन महिलाओं की समाधि बहुत अच्छी होती है बंधु। जीवन के अंतिम पड़ाव में जब लगे कि तीस साल चालीस साल घर को संभाल के रख लिया है, अब जिंदगी के दो पाँच साल लगे हैं, बचे हैं, तो फिर उनका पक्ष ये कहता है कि हम किसी भी कीमत में अब घर का बंटवारा होने ना दे। क्यों? बहुत गई थोड़ी रही, थोड़ी भी अब जात, काहे नटनी तूर उठा था फल मिलने की बात। जब जिंद-, जिंदगी का पैंसठ सत्तर साल साथ में रहते रहते निकाल ही दिया है परिवार में एक साथ, तब से पांच सात साल के लिए अलग होकर के दो चूल्हे की रोटी, दो जगह का आटा, यहाँ की भी दो रोटी फिकेगी, वहाँ की भी दो रोटी फिकेगी, बरौनी को यहाँ भी हजार रुपए देना पड़ेगा, वहाँ भी बारह सौ देना पड़ेगा, काम वाली बाई को भी यहाँ पे पंद्रह सौ चाहिए, वहाँ भी पंद्रह सौ चाहिए, जबकि सब पूरे परिवार का पंद्रह सौ में हो जाता था। अब वो दोबारा काम वाली बाई का भी बंटवारा होता है, रोटी का बंटवारा होता है, इलेक्ट्रिक का बंटवारा होता है, सब चीज का बंटवारा होता है। जीवन बचा कितना बंधुओं? बहुत गई थोड़ी रही, थोड़ी भी अब जात। पचपन साल की उम्र हो गई, कब हार्ट अटैक आ जाए कोई भरोसा थोड़ी है। अब नहीं हमको अलग होना है, वी वांट सेपरेट लाइफ।
एक सड़ा व्यक्ति पूरे घर को कैसे सड़ा देता है। एक महिला बाहर से आकर के बार बार उत्तेजना का, आचार्य जी ने बहुत अच्छी बात कही, कहना मेरा समय हो गया, मैं बंद करता हूं अपनी बात को। गुरुदेव कहते हैं कि प्रतिमा में तो सूरी मंत्र दिया जाता है, लेकिन स्त्रियां अपने पति के कान में सूर मंत्र दे देती हैं। सूरदास को सुना है? सूरदास किसको कहते हैं? अंधे को कहते हैं। तो महिलाएं जाती हैं, शादी होने के बाद पति के कान में सूर मंत्र देती हैं। सूर मंत्र से पति बेचारा अंधा हो जाता है, उसको फिर मां दिखाई नहीं देती, पिता दिखाई नहीं देते, पुत्र दिखाई नहीं देता, दुनिया में भाई दिखाई नहीं देता। पत्नी बोलती है तो सही सुनाई देता है, मां बोलती है तो बोले तुम तो करत हुई है, तुम्हारी तो यही हरकतें हैं। क्या हुआ? कुछ नहीं। जैसे जिनबिंब में सूरी मंत्र की प्रतिष्ठा हुई, ऐसी पत्नी ने शादी होते के साथ ही कान में क्या किया? सूर मंत्र की प्रतिष्ठा कर दी। अब बेचारा पति अंधा हो गया। अब वो देखता पत्नी की आंख से है, पत्नी दिखाएगी तो देखेंगे, पत्नी नहीं दिखाएगी तो नहीं देखेंगे। बड़ी कंट्रोवर्सी है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए? जब लगे कि हमारा, हम सूरी, सूर मंत्र से प्रभावित हो गए हैं, तो फिर सूर्य के पास आकर के सूरी मंत्र की स्थापना करा लेनी चाहिए। आचार्य श्री जी, वो मैना सुंदरी का रूल है बंधु, लेने की सामर्थ्य पैदा करो। बहुत देर तक मैं बोल गया, आप में जितनी सामर्थ्य होगी आपने लिया होगा, मैं मानता हूं, और अगर नहीं लिया है तो फिर शांति से शाम को बैठ करके फिर सुनिएगा, फिर लेने की अपने अंदर सामर्थ्य पैदा करिएगा, अपने परिवार को सुरक्षित रखने का प्रयास करिएगा। माँ जिनवाणी भगवती की कृपा से, मैना सुंदरी के उपदेश और जीवन शैली से आप लोग का जीवन भी सुंदर बने, इन्हीं भावनाओं के साथ शब्दों को विराम देता हूँ। गुरुदेव को प्रणाम करता हूँ कि इसी तरीके से ग्रंथ के प्रत्येक पात्र आपकी कृपा से मुझसे बात करते रहें और मैं पूरी देश की जनता से बात करता रहूँ। अहिंसा परमो धर्म।